नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। छत्तीसगढ़ के जिला कोरबा के 16 पुलिस थानों में सुरक्षा कर्मी के विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए रोजगार मेला प्लेसमेंट कैंप का आयोजन किया जाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में इसी के बारे में डिटेल से बात करने वाले हैं। अगर आप लोग अभी तक चैनल में नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि ऐसी ही काम की वीडियो आप लोगों तक पहुँच सके। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो विज्ञापन जारी किया गया छत्तीसगढ़ जनसंपर्क विभाग के द्वारा, जिसके अंतर्गत जिला कोरबा में मल्टीनेशनल सुरक्षा कंपनी में सुरक्षा कर्मी के भर्ती के लिए 21 फरवरी को रोजगार मेला प्लेसमेंट कैंप का आयोजन किया जाएगा, जिसके अंतर्गत विभिन्न पदों पर भर्ती किया जाएगा। दोस्तों, आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो जिले के 16 थानों में किया जाएगा कैंप का आयोजन, बेरोजगारों के लिए सुनहरा अवसर। आगे बढ़ते हैं। बहुराष्ट्रीय सुरक्षा कंपनी एसआईएस में सुरक्षा कर्मी के पदों में भर्ती के लिए कैंप का आयोजन किया जाएगा। भर्ती कैंप का आयोजन 21 फरवरी से जिले के 16 थानों में किया जाएगा। रोजगार मेला प्लेसमेंट कैंप का जो आयोजन किया जाएगा सुबह 11 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक आयोजित किया जाएगा। इच्छुक बेरोजगार युवा इस कैंप में आकर लाभान्वित हो सकते हैं। शिविर का आयोजन कोविड 19 प्रोटोकॉल का पालन करते हुए किया जाएगा। शिविर में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को मास्क, हैंड सैनिटाइजर एवं सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा। आगे बढ़ते हैं। पुलिस अधीक्षक श्री भोजराम पटेल ने बताया कि सुरक्षा कर्मी के भर्ती के लिए 21 फरवरी को थाना कोतवाली में, 22 फरवरी को थाना उरगा में, 23 फरवरी को थाना करतला में कैंप का आयोजन किया जाएगा। 24 फरवरी को थाना लेमरू में, 25 फरवरी को थाना स्यांग में और, और 26 फरवरी को थाना बालको नगर में कैंप का आयोजन किया जाएगा और 28 फरवरी को थाना दीपका में भर्ती का आयोजन किया जाएगा। इसी प्रकार 2 मार्च को थाना दर्री में, 3 मार्च को थाना कुसमुंडा में, 4 मार्च को थाना बांगीमोर में कैंप का आयोजन किया जाएगा। 5 मार्च को थाना कटघोरा में, 7 मार्च को थाना बांगो में, 8 मार्च को थाना पसान में, 9 मार्च को थाना पाली में, 10 मार्च को थाना अजाक में सुरक्षा कर्मी के पदों पर भर्ती के लिए कैंप का आयोजन किया जाएगा। पुलिस अधीक्षक ने बताया कि एसआईएस इंडिया लिमिटेड एक बहुराष्ट्रीय कंपनी है। इस कंपनी में भारत सरकार द्वारा पारित सुरक्षा अधिनियम एक्ट 2005 के अंतर्गत सुरक्षा प्रशिक्षण दिया जाता है। तो दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत अच्छा मौका है। अगर आप लोग अभी तक बेरोजगार हो और रोजगार की तलाश कर रहे हो तो आप लोग सुरक्षा कर्मी के पदों के लिए आप लोग आवेदन कर सकते हो।
और दोस्तों, अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो आप लोग यहाँ देख सकते हो, जिस जिस थानों में कैंप का आयोजन किया जा रहा है वहाँ पर जाकर आप लोग इसके बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हो कि शैक्षणिक योग्यता क्या होना चाहिए, आप लोगों को मासिक वेतन कितना दिया जाएगा, आयु क्या मांगा गया है, सभी प्रकार के आप लोग अपना जो क्वेश्चन होगा, जो भी आपके पास नज़दीक थाना है वहाँ पर जाके आप लोग संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हो। और इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन का लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाके संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हो। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि ऐसी काम की वीडियो जरूरतमंद लोगों तक पहुंच सके। और इस विज्ञापन से संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।